तो नमस्कार दोस्तों मैं मनुहर सुम्वानी एक बाद फिर से आप सभी का सौगत करता हूँ National School of Education गूला डूला हैरागटी यूटूब के रखे तो हज हम लोग सुरू करने वाले हैं चेप्टर 2 क्लास 4 मैच का चेप्टर का नाम है तो इसको जाने से पहले समझने से पहले एक छोटे से बात समझ लेते हैं यहां से दूसरे क्लास की डिस्टेंस को एक पैर दो पैर तो यह क्या सही रहेगा जीति ऐसा करते हैं तो समभवता जो हमारा मेजरमंट ह Mississippi क्यों सही रह protr führt क्योंकि हो सकता है किसी का पैर छोटा हो किसी का बड़ा हो तो इस समय क्या हो सकता है कि उसमें चार बार आया उसको मेजरमंट चार separates टो तो यह बड़ा और चोटा आप समझ सकते हैं कि किसी का छोटा हो सकता है कि इसे कंडिसर में हमको एक ऐसे स्टेंडराइड सिस्टम की जूरत पड़ती है जिसको युनिफॉर्म सभी माने तो ऐसे हमारे पास जो सिस्टम है वह है स्केल लंबाई के लिए हम मेजर करते हैं मेज किलोमिटर, फीट, यार्ड यह सब हम चीज यूज करते हैं तो इसी के बारे में हम लोग पूरे इस चेप्टर में स्टडी करेंगे एक उसरे का कनवर्जर कैसे होता है एक यूनिट से दूसरे यूनिट कैसे होगा ठीक है कौन बड़ा होता है कौन छोटा होता है कौन से ट इसमें आपको एक चित्र दिख रहा है, उस चित्र में आप देखिए how far apart are the dots, इसमें आपको पूछा है कि ये जो dots है, है ना, इसमें ये dots एक दूसर से कितरी दूरी भी है, ठीक है, तो आपको दिख रहा है, इसमें लिखा हुआ है, A, B, C, B, इस तरह के से alphabets लिखा हुआ नीचे जो questions पूछ रहे हैं, उसको आपको guessing करके बताना है, distance between any two dots, how many centimeters, ठीक है, आप देखिए आपके book के दूनों तरफ, page पे centimeter scale दिया हुआ है, 0, 1, 2, और ये 24 तक, तो इसका centimeter scale से आप measure करके बता सकते हैं, कि कौन कितना distance पे है, ठीक है, अब ये पूछता है, two dots, do you think are farthest from the each other, अब ये पूछता कि कौन से दो dot है, जो सबसे लंबी दूरी पे है, ठीक है, और फिर अगला जो पूछता है, वो कम से पास वाला पे है, ठीक, तो इस तरीके से आप अंदाजा लगा सकते हैं, कि कौन सबसे पास पे हैं, यदि आप हैं, तो od, ck, fm, ये बहुत पास पास लग रहे हैं, वैसी, ये d, d से x, आप देखो, थोड़ा दूर लग रहे हैं, ठीक है, वैसी g से m देखो, तो दूर लग रहे हैं, और कोई बच्चा कह सकता है, कि g से k, सबसे जादे की दूरी दूरी रहा है, ठीक है, तो आपको ये distance इस तरीके से measure करने का एक technique है, बताने के process किया जा रहा है, तो आप बच्चे x को ध्यान से समझ लीजे, क्या है, आगे देखते हैं, page पलट कीजे, एक बर क्या होता है, कि sorter line का concept है, इसमें आप देखिए, कि आपको पता है, अगबर was a famous king, अगबर क्या है, famous king था, he had a smart minister called Birbal, और उसके जो मंत्री था, वो कौन था है, Birbal था, तो एक बर क्या होता है, अबर उनको एक question पूछते है, जमीन में एक line ट्रा कर देते हैं, line on the floor ट्रा कर देते हैं, और उनको बोलते हैं, कि भाई, इनको बिना मिटाए, Birbal जी, आप इसको छोटा करता हो, ठीक है, अब उ Birbal तो बहुत ही smart था, बहुत clever था, उन्होंने क्या कर दिया, उनके बाजू में एक बड़ा line खिच दिया, इसे क्या हो गया हो, वो line छोटा हो गया, ठीक है, तो देखिए, ये comparison कर लिए हमने, कि इस line के तुल्ला में ये line यू क्या है, छोटा होता है, अब आपके पास आप किस तरीकी से बना सकते हैं, आप चित्र में दिखाया हुआ है, ऐसा आप करके practice किजिए, दूसरा बोलता है, draw a cup one centimeter shorter than this cup, जो cup दिख रहा है, उसे एक centimeter छोटा आपको cup टब करने, उसके बाजी में draw करेंगे सभी बच्चे, draw a broom half as long as this broom, जो जाडू दिख रहा है, उससे आपको आधा, just आधा, मतब छोटा broom draw करने है, आप वहीं पर draw करेंगे, draw another hair of double the length, जो length दिख रहा है, इसका hair का ये picture में, उससे double आपको बड़ा बनाना है, hair, तो वहीं पर आप बड़ा सा बना देंगे, ठीक है, तो इस तरीके से ये आपका sort कैसे होता है, उसके comparison में हम लो कैसे निकालते हैं, आपने देख लिया, ठीक है, अगला जो page है, उसको देखे, page number 15, इसमें लिखा है, how tall have you grown, तो आप सभी को पता है, कि हम लोग हर साल, ठीक है, हर term में, term 1 का exam होता है, term 2 का, term 3 का, तो हम लोग आपका height measure करते हैं, अच्छे लोग, ठीक है, तो आपका height ये कि आपको पता हो, और पिछले साल कितना है, तो आप दोनों में difference निकाल सकते हैं, कि मैंने 1 साल में, 1 cm, 2 cm, कितना मेरा growth हुआ, कितना मेरी उचाई, बढ़ गी, ठीक है, तो एक, नीचे एक table है, देखिए, find out and fill the table below, ठीक है, आपके दोस्तों का नाम लिखना है, पहले, ठी अचिया, उनका height कितना था, cm में, और अभी कितना उसका height था, तो उसके बाद फिर आप निकाल लेंगे कि कि किसी का 10 था, तो फिर 11 हो गया, 12 था 13 हो गया, ठीक है, 14 था 16 हो गया, तो इस तरीके से कितना उनका growth हुआ, या आप निकाल सकते हैं, आप आपके देखते हैं, ज जूंपा क्या करती है, एक बार, जो इस दुनिया में जितने भी लंबे लोग है, उनके list के बारे में देख रहे थी, तो एक वो देखती है, कि इनका जो सबसे लंबा है, उनका जो height है, जाई है, वो 270 है, ठीक है, that is just double the जूंपा site, तो जूंपा की height से वो just double थी, ठीक है, तो जूंपा की height कितनी होगी, ठीक, तो उसका आधा करतेंगे हैं, ठीक है, वो कितने आजाएगा, वो आप लोग यहाँ पे centimeter में लिखेंगे, ठीक है, यह कर सकते हैं किलकुल, जैसे 10 था, तो उनका आधा करतेंगे, तो 5, 12 था, तो 6, तो यहाँ पे 272 है, इसका आधा, half क कर देंगे, तो क्या जाएगा, आप यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है, चली, अब कुछ imagination वाजी बाथ है, क्या यह आदमी, आपके school के जो डोर है, उसे cross कर जाएगा, बिन जूके, अब सुचिए, ठीक है, Will this head touch the roof of the house, if they stand straight, क्या यह यह स्टेट खड़े होए, तो जो छट है, उसको टच कर सकते है, उनका height, यह उनका सर, ठीक है, यह आप पताएगा, इसी तरीके से आपके घर के लिए कुछ काम है, आप देखिए, कि आपके घर में tallest, सबसे उच्चा, कौन है आपके family members में, और क पर लिखे, और फिर दोनों का difference, ठीक है, आपके मम्मी सबसे उची है, पापा उची है, दादा उची है, उनका, सबसे छोटा आपकी भाई, बहनी, आप, सेम उनका, और दोनों का अंतर करना है, ठीक है, यह समझे में आ गया है, आपको चलिए, आगे देखते हैं, चलिए, sports meet होता है, ठीक है, तो इसमें आप लोग race करते हैं, तो आपको race पता है, किस तरीके से होता है, 100 meter का race होता है, 500 meter का race होता है, ठीक है, तो देखे, एक इसमें लिखा हुआ है, छोटा सा race कबर में बताया हुआ है, ठीक है, तो देखे, एक इसमें लिखा हुआ है, छोटा सा race लगा हुआ है उसके छे मिटर बाकी है और एक पर उनको पहुचना है ठीक है तो अरुणधती सबसे आगी चल रही है उसके पीछे रहाना है और उनके पीछे दो और गल्ड है कौन-कौन है एक तो है कुमा और कौन का ना यह दो गल्ड और पीछे चल रही है ठीक है तो अब ये question पूछते है, how far is Rehana from Arundati, Arundati से Rehana कितने दूरी भी है, कितने पीछे है, तो आप अंदाजन लगाए, 3 meter, 6 meter, 10 meter, 15 meter, आपको option दिया हुआ है, आप अपने जाप से बताईए, देखिए, ठीक है, how far ahead is Rehana from Uma and Konkana, ठीक है, आप देखिए, Rehana जो है, जो last two girls है, उनसे कितना आगे है, ये भी आप उपर से देखिए, अंदाजन लगाए, ठीक है, उसके बार बोलते है, how far are Konkana and Uma from the finishing line, अब ये जो last में जो दो girls है, वो कितने दूरी है finishing line से, तो देखिए, आपको समझ में आ रहा होगा, कि Rehana अरुंधती से, ठीक है, जहां तक स ठीक है, और B में क्या आ सकता है, B में 6 आ सकता है, ठीक है, और C में आ सकता है 15 meters, ठीक, आगे, आपको पता होगा, कि आप 1500 meters, 300 meters का raise भी कर चुके होगी, लेकिन, क्या आपको पता है, कि meter और kilometer में क्या संबंध है, क्या relation है, तो यहाँ पे आपको वही बताने की कोशिस किया जा रहा है, 1500 meters raise, people run blank kilometer, ठीक है, मतलब, एक kilometer में कितना meter होता है, ठीक है, एक kilometer में कितना meter रहता है, एक kilometer में 1000 meter होता है, तो 1500 meter मतलब 1.5 kilometer, वैसी, यहाँ पे नचे देखिए, 3000 meters, तो 1000, 1000, 1000, 3000, तो यहाँ पे 3 kilometer, ठीक है, अब आपको पता है, महराथन का दौड़ भी होता है, अगले पेज में 17 number का, तो महराथन दौड़ होता है, तो हमारे पास इसमें बहुत लंबी-लंबी दूरी का महराथन होता है, 40 kilometers का है, ठीक है, तो अभी दना तो हमारे पास क्या होता है, दूरी बहुत दूरी होता है, तो उसका जो ट्रैक है मानलो की तरह है आपका 40 मीटर्स का है तो आपको इसको चेकर तो 400 x 10 करते हैं कि क्या हो जाएगा 4000 तो 100 टाइम कर देंगे तो क्या आजाएगा यह आपका 40 किलमेटर के परामर आजाएगा इस तरीके से लॉंग जंप का गेम होता है लॉंग जंप कि देखे यहां पर धन्नू हैस्ट लॉंगेस्ट जंप 3 मीटर धन्नू सब्सक्राइब 3 मीटर 40 संटीमिटर जंप किया है और ठीक है और इस जंप इस 20 संटीमिटर लेस देन धन्नू ठीक है तो इनका 10 मीटर 40 संटीमिटर लॉंगेस्ट था धन्नू का उनसे 20 संटीमिटर लेस है और वो भी थर्ड आया है कि जंप इस जंप इस ओंदी 5 संटीमिटर अ क्सट है तो आपको इसको क्या करना पड़ेगा आंद गर्ज के देखके जाएंगे आप 3 मीटर 45 संटीमिटर 20 संटीमिटर माइनस करेंगे तो क्या आजायेगा आपका इतना आ जायंगा भरी अ अब अतये यह गुर्जित के लिए आ जाएगा 3 मीटर 20 सेंटीमेटर फूल पच्या होगा ठीक है अब गोफी का कितना आ जाएगा 3 मीटर 15 सेंटीमेटर 20 में से 5 मेंज़ करेंगे इस तरीके से यह क्या है आपका यह मेंटल मैस है इसमें आपको क्या संधार की कुछिस किया गया है कि मीटर सेंटीमेटर और फिर क्या किलो मीटर में आपस में रिलेशन कैसे होता है इंकर कैल्कुलेशन कैसे होता है ठीक है चलिए आगे और पढ़ते हैं चलिए तो देखते ह हम देखते हैं कनवर्जन ठीक है मतलब कि किलो मिटर से मिटर में कैसे बदलेंगे मिटर से किलो मिटर में कैसे बदलेंगे मिटर से सेंटिमिटर में कैसे बदलेंगे तो एक किलो मिटर में क्या होता है, एक हजार मिटर, एक किलो मिटर इसका मतलत है, एक हजार मिटर, ठीक है, दूसरा, एक मिटर में कितना सो सेंटिविटर, एक मिटर में कितना सो सेंटिविटर, ठीक है, क्या अदर हैगा, और एक किलो मिटर में कितना सेंटिविटर मिटर, त ब्लाइक सेंटिमेटर होता है अब इससे व्लेटेट कुछ कोईस्टन कर लेते हैं ठीक पहला क्या है एक किलो मिटर ब्लैंग कितना मिटर तो एक किलो मिटर में कितना वन थाउजन मिटर होता है जबाप लिखतेंगे से मिटर वन मिटर 1 थाउजन मिटर में 2 धाउजन मिटर फिकल थाउजन मिटर यही मिटर है अब आपको पता चले गया होगा इसमें 11, 12 तो 5000 मिटर रहे है चेल आगे 10 क्लिमिटर है तो 10,000 मिटर हो जायगा 10 20 तो यह इस तज़़ी के जायगा अब अगला जू परशन है वो देखिए 6 क्लिमिटर 600 मिटर और दोनों को मिलाके मीटर को ठीक है? एंसर किस में ला रहा है? मीटर तो इसकर यह मतलब हो गया कि इस किलो मीटर को अबने को पदल दा पड़ेगा किसमे? मीटर में और उसके साथ जो 600 मीटर है उसको एड करना पड़ेगा देखे यहां पर करद बता करें 6 किलो मीटर इसका क्या मतलब हो गया कि 6000 मिटर हो गया और पीशे क्या दिया हो है 600 मिटर ठीक है यह 600 मिटर उसके साथ एड हो जाएगा तो दोनों एड होगे पितना आ जाएगा 006 6600 मिटर तो यह आपके ऐसा होगा तो और लstäुंगे हैं आ यह 6600 ठीक है यह क्लियर होगा आप चेक आगे देखते है ऐसी नैस्स क्या हमारे पास नैस्स क्या है 9 www.250 मिटर उसको किलो में गजЯना है जर्द में बतलना है तो देखे ट किलो मिटर का क्या मतलब है भरी 8 km को मतलब है, 8,000 meter, उसे बाद क्या दिया है, 250, 250, 250 meter, दोनों को क्या कर दे रहा है, add कर दे रहा है, 0, 5, 2, 8, 8, 250 meter, ठीक है, क्या है, 8,250 meter, चाले, next देखते हैं, यह क्या है, आपके पास 6 km, यह 6 km, 6,000 meter, उसे बाद 6 meter, 6 meter, यह 6 meter हो गया, ठीक है, जोनों को क्या कर देना है, जोड़ देंगे, यह देंगे, 6,000, जीरो, अब क्या आगे answer, 6,006 meter, बिक्ते के वहाँ पे, 6,006 meter, ठीक है, ठीक है, अगे देखते हैं, next क्या है, यह है, यह है, 5 km, और 50 meter, बतना किसमें है, 5,005 meter, ठीक है, तो, आपको चेकरना पड़ेगा, यह सेब क्वेश्चन हो गया, तो 5 km क्या मतला है, 5 km क्या मतला है रही, पताईए, 5000 meter, ठीक, उसके बाद, 15 meter, 15 meter क्या मतला है, ठीक है, ठीक है, 5000 meter, ठीक, इस तरके से आपको समझ में आ गया होगा, कैसे हम किलो मिटर से मिटर में बजलते हैं, ठीक है, तो, एक किलो मिटर में, 1000, ठीक है, मतलब 1000 meter होता है, ठीक है, ज़िए, जी मीटर में बजलना रहा है, किलो मिटर में बजलना है, किलो मिटर में बजल देती है, ऐ तो अनूंपो फिर जोड़ से खिंए है, Ж, ठीक है तो 5000, ठीक है, 1000, 1 km, ठीक, तो 5000, आता 5 km यह बश गया, 800, वो, इक करने चले जाएगा, ठीक है, इच्छे जाएगा, 2200 km, 2000, 2000 मतब 2 km, और बाकी 200, इशे, वी डर में चले जाएगा, ठीक है, ठीक है, ठीक है, आगे, 1150, 3100, 3000, 3000, 3,000, 3 km, 150, जो इच्छे जाएगा, ठीक है, ठीक है, ठीक है, अगला, 4000, 96, 4000, में चले, 4000, 4,000, 4,ículノचर, 96, ठीक, 6,010, तो 6010, उसमें क्या जाए रही है, 6000 में से 6 km हो जाए ना, और ये तो 0 को में 10, 10 पॉइंट, 10 पॉइंट, इस तरह की से आपको समझ में आगया होगा कि कैसे हम लोग km से मीटर में बतर रहे हैं, और km के साथ, ठीक है, ये कुछ बच रहा है, उसको मीटर में अलग से लिख रहे है, ठीक है, चेली की बोग, तो चेली, नेक्स्ट क्या है अपने पास, कोटीन नंबर को क्वेशन है, उसमें क्या करणा है, 3880 मीटर को km और में बतर रहे हैं, तो 3000 मीटर, 3000 मीटर ना तला 3 km, वाकी 880 मीटर में चीदे जाएगा, 880 मीटर, समझ में आए हैं, जिसको अपन 1000 बोल रहे हैं, 3000, ठीक है, वो km बाकी 1210 मीटर, समझ में, 4000, 210 मीटर, समझ में, 4000,ắt बाकी 1210 मीटर, यहां, बिछेंगा 1500 मिटर इसको से बो चालते है, 1500 1000 मिटर का मतलब है 500 मिटर का गया ठीक है, बिछेंगा 1 मितर 600 cảm 100 सेंटीमितर सेंसिंå, पाइ मेटर, बाल में न में 100, फाइ ममें 100 सेंसिं मेटर, तो उसके बाल क्या करना है, ट्री मिटर और ट्री करने ट्री condition ठीक हैं其實। अब इसको जैसा आपने पहले किया था सौ गाशेगा से देखने जिए थ्री मीटर, थ्री मीटर का मतलब थ्री हंड्रेड सेंटिमीटर ठीक है, ठीक है दोस्के बाद 20, आपको दिख रहा है नहीं दिख पा रहा है? यह 3 मीटर का मतलब होने आप यह 3 sem आपको लिख क्या है? 20 cm भयाद कर दो 20 cm आजाएगा? 320 cm कि है कि होंगे है यह आपको ठीक जिटRI आजाएगा 320 cm ठीक है? दोसी तरी के इसको शॉर करेंगे इसको शॉर के के आएगा लेकिए 10 मीटर तो आपको 10 मीटर में क्या दाना है 10 और 12e 1000 cm वसे वर किले का 9 सेटर, ये 9 सेटर, बो अब करते हैं 9 001 कि है 1000 और जे नाइन सेट खिक है? टियर है? अब 100 cm इतना मिटर के परावर उपन सेंटीमिटर है देखिए तो आपको पता है 100 तो अदला 1 खिक है? 200 cm वाजब 2 मिटर खिक अब इसको देखिए ये क्या है आपको सेंटीमिटर में दिया हुआ है मीटर और सेंटीमिटर मतलब खिक तो आप क्या करें कि इसको शेकर लेज़े लिखते हैं 488 cm तो 400 cm का मतलब क्या है? 4 मीटर प्रेंट बाकी जो रहागे है वो सेंटीमिटर में लिखती से खिक क्लियर है बाकी 550 cm 500 cm का मतलब 500 cm का मतलब 500 cm का मतलब 5 मीटर ठीक है 50 cm अगे जो 600 cm मीटर 600 cm अगे 6 मीटर उसके बात और कुछ रहेंगे नहीं यह 0 cm ठीक है? तो आपको यह समझ में आगे होगा Conversion ठीक तो आज हमीं क्या के पढ़ा गुप का explanation दिया है आपको हमने ठीक है? उसके बार फिर आपको Conversion पढ़ा है मीटर सेंटीमिटर ठीक है ठीक है? तो यह आप अच्छे से प्रेक्टिस करेंगे और कुछ डाउन कोगा तो नेक्स क्लास नेटमिल्स को देखे ठीक है? धुम कर दीक है झाँ जो प्याए